सब्सक्राइब कीजिए YouTube channel Kuchaman online classes और लेटेस्ट वीडियो नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन में ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए। नमस्कार दोस्तों दोस्तों हम पढ़ रहे थे संस्कृत शिक्षण विधियाँ। इसके अंदर हम क्लास 11 है दोस्तों कंप्लीट कर चुके थे। आज रहेगी हमारी संस्कृत शिक्षण विधियों की क्लास नंबर 12, जिसके अंदर हम देखेंगे नाटक की शिक्षण विधियाँ। दोस्तों अंत तक इस वीडियो को देखें। आप सभी को बता देना चाहता हूं कि संस्कृत शिक्षण विधियां, चाहे आप किसी भी टेट भर्ती की तैयारी कर रहे हो या second grade first grade Sanskrit से तैयारी कर रहे हो, रीट हो, सी टेट हो, इनकी तैयारी कर रहे हो, तो दोस्तों इनसे क्वेश्चन है जो आपको बाहर नहीं मिलेगा। सभी है जो शिक्षण विधियां हैं वो आपको प्ले लिस्ट के अंदर मिल जाएगी। संस्कृत शिक्षण विधियां कोर्स के नाम से प्ले लिस्ट बनी हुई है दोस्तों, तो उसमें जाइए, शुरू से लेकर अंत तक वीडियो देखिए। छोटे छोटे वीडियो है दोस्तों, पंद्रह पंद्रह सोलह सोलह मिनट के आपको हर एक वीडियो मिलेंगे और संपूर्ण संस्कृत शिक्षण विधियां एक वीडियो और लेकर आऊँगा जिसमें कंप्लीट हमारी संस्कृत की शिक्षण विधियाँ हैं वो हो जाएगी दोस्तों। इसलिए सभी वीडियो को आप एक सभी साथी है जो जरूर देखें। शुरू करते हैं आज का वीडियो। इससे पहले एक बार सभी साथियों से अनुरोध है कि इस वीडियो को लाइक और अपने मित्रों के पास शेयर जरूर करें। अगर आप पहली बार चैनल पर आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन है उसके अंदर ऑल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन करें दोस्तों। चलते हैं दोस्तों नाटक शिक्षण विधियां। सबसे पहले हम देख लेते हैं दोस्तों परिचय। नाटक का परिचय क्या होता है। नाटक शब्द का अभिप्राय अभिनय, अनुकरण तथा नृत्य होता है। दोस्तों ये क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम के अंदर, एक दो बार एग्जाम के अंदर आया हुआ भी है कि नाटक शब्द का अभिप्राय क्या होता है, तो अभिनय, अनुकरण तथा नृत्य। आगे देखते हैं, नाट्य शास्त्र के प्रवर्तक भरत मुनि ने नाट्य को पांचवां वेद कहा है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है दोस्तों। नाट्य को नाट्य को पांचवां भेद किसने कहा, पांचवां वेद किसने कहा था दोस्तों? प्रवर्तक जो है नाट्य शास्त्र के भरत मुनि, उन्होंने कहा था दोस्तों। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दो लाइन से दो क्वेश्चन आपके यहाँ पर बन सकते हैं दोस्तों। दोस्तों एक सभी को और साथियों को मैं जानकारी देना चाहता हूं कि आप अगर संस्कृत शिक्षण विधियों के क्वेश्चन देखना चाहते हैं तो हमने कल ही सीरीज शुरू की है। प्रतिदिन हम क्वेश्चन भी लेकर आ रहे हैं, तीस दिन क्वेश्चन प्रतिदिन। हमारा मिशन है कि 500 क्वेश्चन आपको संस्कृत शिक्षण विधियों के जो इस टाइम 2019-2020 के अंदर जो पूछे गए हैं या जिस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं उस प्रकार के क्वेश्चन आपके सामने लेकर आ रहे हैं, तो वो भी वीडियो आप प्लेलिस्ट के अंदर जाकर जरूर देखें। आगे चलते हैं दोस्तों, आगे हैं धनंजय ने दस रूपम में अवस्थानुकर्ती नाट्यम अर्थात किसी अवस्था के अनुकरण को नाटक कहा है। किसने कहा है? धनंजय ने। किसमें? दस रूपम में। क्या कहा है? किसी भी अवस्था के अनुकरण को नाटक कहा है दोस्तों।
अब बात करते हैं कि अभिनय, अभिनय कितने प्रकार का होता है? तो अभिनय है दोस्तों वो चार प्रकार का होता है। कौन कौन से हैं दोस्तों? कायिक या आंगिक भी कह सकते हैं इसको, वाचिक, सात्विक, आहार्य। ये चारों के चारों आपको नाम याद रखने हैं दोस्तों। पूछा जा सकता है कि निम्न में से अभिनय का प्रकार नहीं है, तीन तो ये दे देंगे और चौथा है जो कोई अलग दे देंगे और पूछा जा सकता है आपसे क्वेश्चन। तो क्वेश्चन ध्यान रखना, कायिक, वाचिक, सात्विक और आहार्य, ये सभी के सभी है जो अभिनय के क्या है, प्रकार है दोस्तों। आगे चलते हैं। नाटक शिक्षण में लोकहित तथा लोक रंजन की भावना होती है। नाटक जो शिक्षण होता है इसके अंदर लोकहित और लोक रंजन की क्या होती है, भावना होती है दोस्तों। नाटक का मुख्य उद्देश्य संसार शिक्षण तथा चरित्र निर्माण होता है। बहुत अच्छा क्वेश्चन बन सकता है। नाटक का उद्देश्य क्या होता है? नाटक का उद्देश्य होता है, एक तो होता है संस्कार का शिक्षण, संस्कार हमारे जो संस्कार है उनका शिक्षण करवाना और चरित्र का क्या करना, निर्माण करना। तो ये क्या है, उद्देश्य है दोस्तों। आगे देखते हैं, भरत मुनि ने नाटक के तीन उद्देश्य बताए हैं। कौन कौन से भरत मुनि ने तीन उद्देश्य बताए हैं दोस्तों? हितोपदेश जननम, विश्रांति जननम, विनोद जननम। यहां से आपको सीधा क्वेश्चन मिलेगा दोस्तों कि भरत मुनि ने नाटक के निम्न में से भरत मुनि ने नाटक का उद्देश्य नहीं बताया है। तीन तो आपको ये मिल जाएंगे, हितोपदेश जननम, विश्रांति जननम और विनोद जननम, और चौथा ऑप्शन आपको अलग मिलेगा, वो आपको बताना है। या इनमें से एक रहेगा और बाकी तीन आपको अलग दे दिया जाएगा और पूछा जाएगा कि भरत मुनि ने नाटक के उद्देश्य निम्न में से उद्देश्य बताया है। तो इन तीनों के आपको नाम याद रखने हैं दोस्तों। और जननम जननम है तो एक बार में, दो बार, तीन बार आप इनको अगर पढ़ोगे तो आपको याद हो जाएंगे दोस्तों। दोस्तों अब आगे हम देखते हैं दोस्तों नाटक की शिक्षण विधियां। दोस्तों नाटक शिक्षण विधियां सबसे पहले हम देखते हैं दोस्तों, वो है हमारी एक नंबर आदर्श नाट्य विधि। कौन सी है? आदर्श नाट्य विधि। नाटक शिक्षण विधियां पढ़ रहे हैं जिसमें पहली विधि है आदर्श नाट्य विधि। इस विधि में अध्यापक स्वयं ही नाटक के सभी पात्रों का वाचिक अभिनय करता है। जो आदर्श नाट्य विधि है इसके अंदर जो अध्यापक है वो स्वयं कार्य करता है, स्वयं जो नाटक के सभी पात्र है उनका अभिनय कौन करता है? अध्यापक करता है। दोस्तों यहाँ पर यह पूछा जा सकता है कि आदर्श नाट्य विधि है उसके अंदर जो अभिनय है वो वाचिक होता है या अवाचिक, तो याद रखना वाचिक होता है। वाचिक अभिनय अध्यापक के स्वयं के द्वारा किया जाता है। शिक्षक छात्रों के लिए आदर्श होता है। आदर्श नाटक विधि है इसके अंदर जो शिक्षक होता है वो छात्रों के लिए क्या होता है? आदर्श होता है दोस्तों, इसलिए इसे आदर्श नाट्य विधि कहते हैं। जो शिक्षक है वो स्वयं इसके अंदर क्या करता है? नाटक करता है, वाचिक नाटक करता है, अभिनय करता है साथ में, और वो छात्रों के लिए क्या होता है? आदर्श होता है। इसी वजह से इस शिक्षण विधि का नाम क्या पड़ा? आदर्श नाट्य विधि दोस्तों।
आगे देखते हैं दोस्तों, शिक्षक नाटक के संवादों को भाव तथा पात्रों के अनुकूल पढ़ता है। आदर्श नाट्य विधि के अंदर जो शिक्षक है, जो नाटक के संवाद है, उनको अपने भाव और पात्रों के जैसे नाटक के अंदर किया गया है उसी अनुकरण, उसी का अनुकरण करते हुए शिक्षक है वो छात्रों के सामने उसके भाव और पात्रों को पढ़ता है दोस्तों, जिससे छात्रों को प्रत्येक पात्र की प्रतीति सहज भाव से होती है। जैसे जैसे ही वो कार्य करेगा अध्यापक उनको समझाएगा, अनु जो क्रियाएं करेगा अध्यापक, तो उसके अनुकूल छात्रों को भी ये पता चलता जाएगा कि हाँ इस प्रकार होगा, हाँ इस प्रकार होगा। आगे देखते हैं दोस्तों, आदर्श नाट्य विधि में आगे हैं। इस विधि में छात्र निष्क्रिय रहते हैं, ये तो हमको भी सामने दिखाई दे रहा है, आप भी समझ गए होंगे। जब अध्यापक ही सब कार्य कर रहा है तो छात्र क्या रहेंगे, निष्क्रिय रहेंगे दोस्तों। लेकिन सभी परिस्थितियों में इस विधि को प्रयोग में लिया जा सकता है। यह विधि प्राथमिक स्तर के लिए उपयोगी है दोस्तों। आदर्श नाट्य विधि प्राथमिक स्तर के लिए उपयोगी है, इंपॉर्टेंट है दोस्तों, क्वेश्चन बनकर आ सकता है कि आदर्श नाट्य विधि उपयोगी है प्राथमिक स्तर, उच्च प्राथमिक स्तर, माध्यमिक स्तर, स्नातक स्तर, तो ये याद रखना है। दूसरी विधि है दोस्तों हमारी नाटक शिक्षण की व्याख्या विधि। इस विधि में अध्यापक नाटक के पात्र, भाषा शैली आदि की व्याख्या करता है। जो व्याख्या विधि है दोस्तों, इसके अंदर जो अध्यापक है वो नाटक के पात्र, भाषा शैली आदि की व्याख्या करता है। नाटक के जो पात्र है, जो भाषा है, उनकी क्या करता है, व्याख्या करता है। नाटक के गुण दोषों की समीक्षा की जाती है। नाटक के द्वारा, व्याख्या विधि में नाटक के द्वारा जो गुण है, जो दोष है, उनकी क्या की जाती है दोस्तों, समीक्षा की जाती है। इस विधि में नाटक के मुख्य भाव अभिनय का प्राय अभाव रहता है। तो व्याख्या विधि के अंदर जो अभिनय किया जाता है नाटक शिक्षण में, उसका क्या रहता है दोस्तों, अभाव रहता है। यह थी दूसरी विधि। अब चलते हैं तीसरी विधि की ओर। तीसरी हमारी विधि है कक्षा अभिनय विधि। इंपॉर्टेंट रहती है दोस्तों, क्वेश्चन बनकर आता है इसे बहुत बार, तो ध्यान से देखें। इस विधि में अध्यापक छात्रों को भिन्न भिन्न पात्रों की भूमिका प्रदान करता है। जो कक्षा अभिनय विधि है, इसके अंदर जो अध्यापक होता है वो छात्रों के द्वारा छात्रों को भिन्न भिन्न पात्र, यानी जिस प्रकार नाटक के अंदर पात्र बनाए गए हैं उसी प्रकार वो छात्रों को क्या कर देता है, भिन्न भिन्न जो पात्र है उनकी भूमिका दे देता है। छात्र अपनी अपनी भूमिका के अनुसार नाटक का वाचिक तथा कायिक अभिनय करते हैं। फिर छात्र है दोस्तों वो नाटक का कार्य करते हैं, नाटक में कार्य करते हैं। जो उनको पात्र मिला है उसके अनुसार वो अपना वाचिक यानी बोलना और शरीर की गतिविधि के साथ अपना कार्य करते हैं कक्षा अभिनय विधि में। इसके अंदर आगे देखते हैं दोस्तों, कक्षा अभिनय विधि है ना दोस्तों, इसके अंदर छात्र है वो क्या रहते हैं, सक्रिय। क्योंकि कक्षा अभिनय विधि के अंदर क्या किया जाता है, छात्रों को ही कार्य दे दिया जाता है कि आप है ना पात्र बनो, आप ही नाटक करके समझाओ। तो इसके अंदर छात्र क्या हो जाते हैं, सक्रिय हो जाते हैं। नाटक शिक्षण रुचिकर होता है। कक्षा अभिनय विधि का जो नाटक शिक्षण है ये क्या होता है, रुचिकर होता है। छात्रों को अभिव्यक्ति का अवसर भी प्राप्त होता है। तो कक्षा अभिनय विधि इसके अंदर छात्रों को क्या होता है, याद रखना दोस्तों, खुद की अभिव्यक्ति का अवसर प्राप्त होता है दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट विधि की ओर, रंगमंच अभिनय। इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इसको ध्यान से और देख लेना। इस विधि में छात्र संपूर्ण नाटक का अभिनय रंगमंच पर प्रस्तुत करते हैं। दोस्तों आप सभी को मैं बताना चाहता हूं कि संस्कृत शिक्षण विधियों के अगर अभी तक आपने नोट्स तैयार नहीं किए हैं तो समय निकालिए, क्लास फर्स्ट से शुरू कीजिए और अपने नोट्स तैयार कर लीजिए। मात्र आपके 12 या 13 पेजों के अंदर संपूर्ण नोट्स बन जाएंगे दोस्तों। छोटे छोटे वीडियो है, 10-15 मिनट का वीडियो मिलेगा, आप उसके नोट्स बनाते जाइए और आपकी कंप्लीट जो शिक्षण विधियां हैं वो इन नोट्सों के अंदर आ जाएगी और इनसे बाहर आपको एग्जाम के अंदर क्वेश्चन भी नहीं मिलेगा। तो जरूर सभी साथी है जो ये काम मेरे कहने पर एक बार सभी साथी जरूर करें। देखते हैं दोस्तों रंगमंच अभिनय विधि। इस विधि के अंदर क्या होता है दोस्तों, छात्र है वो संपूर्ण जो नाटक का अभिनय है वो कहां पर करते हैं, रंगमंच पर प्रस्तुत करते हैं। नाम से आपको पता चल जाएगा दोस्तों। इस विधि के द्वारा नाटक के निर्धारित समस्त उद्देश्यों की प्राप्ति होती है। किस विधि के द्वारा, बन गया ना क्वेश्चन इंपॉर्टेंट, किस विधि के द्वारा नाटक के समस्त उद्देश्यों की प्राप्ति होती है? रंगमंच अभिनय विधि के द्वारा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लेकिन इसमें समय, धन तथा शक्ति की अधिक आवश्यकता होती है। जो रंगमंच है दोस्तों, रंगमंच पर आप जो अभिनय करोगे तो उसमें क्या लगेगा, समय भी लगेगा, धन भी ज्यादा लगेगा और अपनी शक्ति का भी व्यय वहां पर करना आपको पड़ेगा। आगे देखते हैं दोस्तों रंगमंच विधि के बारे में। विद्यालय में संसाधन उपलब्ध नहीं होने के कारण कुछ विशेष अवसरों पर ही रंगमंच का नाटक प्रस्तुत करने का अवसर प्राप्त होता है। और यह आप सभी ने देखा होगा, स्वतंत्रता दिवस है या गणतंत्र दिवस है, शिक्षक दिवस है, ऐसे अवसरों पर ही विद्यालयों के अंदर जो अभिनय विधि है, रंगमंच अभिनय विधि, इसका आयोजन किया जाता है। बाकी क्या है कि विद्यालयों के अंदर इतने संसाधन मौजूद नहीं है कि इसका प्रतिदिन या कुछ दिनों के बाद इसका आयोजन कर सके दोस्तों। अब आगे देखते हैं दोस्तों कि नाटक शिक्षण की सर्वश्रेष्ठ विधि क्या चीज है। उपयुक्त विधियों में से कोई भी एक विधि नाटक शिक्षण की सर्वश्रेष्ठ विधि नहीं है, इसलिए नाटक शिक्षण के उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए इन सभी विधियों का मिश्रण करके नाटक शिक्षण करवाया जाना चाहिए। अतः नाटक शिक्षण की सर्वश्रेष्ठ विधि समवाय विधि है।
ये क्वेश्चन कैसे बना समवाय विधि? सभी विधियों को मिक्स करके समवाय विधि। और ये क्वेश्चन बहुत आता है दोस्तों, बहुत बार एग्जाम में आता है। नाटक शिक्षण की सर्वश्रेष्ठ विधि कौन सी है? समवाय विधि। सभी विधियों को एक साथ मिलाकर क्या करवाना चाहिए? अध्ययन करवाना चाहिए। तो ये होता है नाटक शिक्षण की समवाय विधि दोस्तों। ये थी दोस्तों हमारे नाटक शिक्षण की विधियां। आप सभी साथी एक बार कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। दोस्तों आज फिर आप सभी से बोलना चाहता हूं कि एक से लेकर ये बारह नंबर तक की क्लासें कंप्लीट हुई है, तो सभी क्लासें एक बार आप ज़रूर अटेंड करें। दूसरी बात, हमारी जो शिक्षण संस्कृत शिक्षण विधियों के क्वेश्चनों की सीरीज चल रही है उसमें भी आप ज़रूर भाग लें और प्रतिदिन अपने नोटबुक के अंदर नोट करते जाइए। दोस्तों पाँच सौ क्वेश्चन दूंगा और बारह तेरह चौदह पेज के ये नोट्स दूंगा, इनसे बार आपको एग्जाम के अंदर क्वेश्चन नहीं मिलेगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।